अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं khichda बनाने की रेसिपी। और आज हम ये khichda जो है बहुत ही इजी और आसान तरीके से बनाएंगे। और यहाँ पे हम कुछ जो है होममेड मसाले भी बनाएंगे। ये इस तरीके से आज हम होममेड मसाला बनाने वाले हैं, जिससे खिचड़े का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने जो है एक कप दलिया लिया है। ये दलिया इजीली मार्केट में अवेलेबल है और इसको हमने जो है पाँच से छः घंटे के लिए गर्म पानी में अच्छे से जो है सोक करने के लिए रख दिया है। और अब हम यहाँ पे और कुछ चीज़ें जो है सोक करेंगे, जिसमें यहाँ पे हमने वन फोर्थ कप जो है वो राइस लिया है और वन फोर्थ कप तूर दाल लेंगे हम, वन फोर्थ कप मूंग की दाल और वन फोर्थ कप मसूर की दाल लेंगे और वन फोर्थ कप चने की दाल लेंगे। और इसका जो मेज़रमेंट है फ्रेंड्स, जितना हमने दलिया लिया है, एक कप हमने दलिया लिया है, तो ये सारी जो दालें हैं, ये सारी दालों का मेज़रमेंट जो है वो वन कप ही होना चाहिए, तभी हमारा जो है परफेक्ट हाफ़ के जी का khichda बन के रेडी होगा। अब हमने सारी दालों को जो है अच्छे से धो के गर्म पानी में इसको भिगो दिया है। पाँच से छः घंटे के लिए इसको भिगोना है हमको। ये देखिए फ्रेंड्स, छः घंटे के बाद हमारी सारी चीज़ें जो है वो अच्छे से सेट हो गई हैं। अब यहाँ पे हम जो है एक कुकर ले लेंगे और सारी चीज़ों को जो है हम कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। और यहाँ पे हमने टू टेबलस्पून ऑयल डाला है इसमें और वन टेबलस्पून सॉल्ट डालेंगे। और यहाँ पे हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, one tablespoon ginger garlic paste. इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे हमने जो है इसमें पानी मिला लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमने इसमें जो है पानी मिला दिया है और हमने यहाँ पे जो है आधा लीटर पानी डाला है। और अब हम यहाँ पे जो है हाफ टी स्पून टर्मरिक हल्दी मिलाएंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और कुकर का लिड लगा के इसको हमने जो है पच्चीस से तीस मिनट के लिए पका लेना है। और अब हम यहाँ पे जो है कुछ मसालों को ड्राई रोस्ट करेंगे, जिससे हमारा khichda जो है वो बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने टू टेबलस्पून फनल सीड्स सौंफ लिया है, वन टेबलस्पून कोरिएंडर साबुत धनिया, वन टीस्पून शाहजीरा, ग्रीन कार्डमम, ब्लैक कार्डमम, तेज़पत्ता, ब्लैक पेपर, स्टार एनिस, दालचीनी, लौंग।
और यहाँ पे हमने टू टेबलस्पून कसूरी मेथी डाली है। सारे मसाले अच्छे से ड्राई रोस्ट होने के बाद ही हमने इसमें जो है कसूरी मेथी को मिलाना है और हमने इसको दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। और इसको हमने इस तरीके से मिक्सी के जार में पीस लिया है। और अब हम यहाँ पे जो है टमाटर, कोरिएंडर, पुदीना और ये जो Fried Onions हैं उनका एक पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने जो है टोमेटोज़ का पेस्ट बना लिया है। और अब यहाँ पे सारी चीज़ें जो है वो अच्छे से गल गई हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, khichda जो है वो कितने अच्छे से गल गया है। आप चाहो तो यहाँ पे मैशर से भी जो है, मैशर से खिचड़े को अच्छे से जो है मैश कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे हमारा khichda जो है वो अच्छे से गल गया है, इसके लिए इसको हम सिर्फ एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने खिचड़े के लिए जो है ग्रेवी रेडी कर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने पैन में जो है फोर टेबल स्पून ऑयल ले लेना है और यहाँ पे हमने कुछ खड़े मसाले डाल दिए हैं, जिसमें शाहजीरा, ग्रीन कार्डेमम, ब्लैक कार्डेमम, तेज़ पत्ता, स्टार अनिस, लौंग, ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे स्लाइस अनियन डाला है और अनियंस को जो है हमने अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे हमने two tablespoon ginger garlic paste डाला है और जिंजर गार्लिक का कच्चापन ख़त्म होने तक हमने इसको अच्छे से भून लेना है। जिंजर गार्लिक का कच्चापन ख़त्म होने तक हमने इसको अच्छे से भून लेना है। अब हमने यहाँ पर टोमेटोज़ की जो प्यूरी हमने बनाई है, टोमेटो का पेस्ट डाल देंगे हम। वन टेबलस्पून सॉल्ट और टू टेबलस्पून कांदा लहसुन मसाला डाला है और यहाँ पे हमने वन टीस्पून टर्मरिक हल्दी डाला है और इसको जो है हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब हमने जो होममेड मसाला बनाया है वो मसाला हम डाल देंगे इसमें। अब हमने सारी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे हमने टू टेबलस्पून पीनट्स का यूज़ किया है, इससे भी जो है खिचड़े का टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे अब हम वन कप दही डालेंगे और जब दही डालेंगे तो गैस का फ्लेम जो है वो हमने लो रखना है।
अब हमने यहाँ पे जो है mutton डाल दिया है और mutton को हमने हल्दी और सॉल्ट के साथ पहले ही अच्छे से पका लिया था और ढक के हमने इसको जो है दस मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसका ऑयल जो है वो अच्छे से सेपरेट हो गया है और हमारी ग्रेवी अच्छे से रेडी है। तो अब हम यहाँ पे जो है, जो khichda हमने कुकर में अच्छे से पका लिया था वो हम डाल देंगे इसमें और इसको अच्छे से मिक्स करके दस मिनट के लिए ढक के हमने इसको पका लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना टेस्टी और डिलीशियस हमारा mutton khichda बन के रेडी है। आप भी इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। और जो मेज़रमेंट हमने आपको बताया है फ्रेंड्स, हाफ़ के जी का khichda जो है आप इजीली इससे बना सकते हो। एक कप दलिया लेना है और एक कप जो है सारी दालें और चावलों का मेज़रमेंट लेना है, जिससे हाफ़ के जी का khichda जो है वो इजीली बन जाता है। और आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना टेस्टी और डिलीशियस हमारा mutton khichda बनके रेडी है। और अब हम यहाँ पे जो है, जो Fried Onions है उससे हम इसको गार्निश करेंगे। थोड़ा सा पुदीना और थोड़े से फ्राइड अनियन से हम इसको गार्निश करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना टेस्टी और डिलीशियस हमारा mutton khichda बनके रेडी है। और फ्रेंड्स, आप भी ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिए। और आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताइए। और ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.